गुड मॉर्निंग, मैं अखिलेश स्वागत करता हूं आपका गोल विद AK sir YouTube channel पे। आज है 25 अगस्त और 25 अगस्त को एक और करंट की वीडियो के साथ मैं आपके बीच में हाजिर हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कल के यानी लास्ट वाले वीडियो का जो क्वेश्चन ऑफ the day था उसके बारे में बात करते हैं। तो अगर बात करें, क्वेश्चन था हाल में ही हनी टेस्टिंग लैब का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है, यह आपसे प्रश्न पूछा गया था। तो मैं आपको बता देता हूं, एक यहाँ पर आप मैप देख रहे हैं, मैप में गुजरात आपको दिख रहा है और गुजरात में एक लोकेशन लोग आपको दर्शाई गई है रेड डॉट से, ये है आनंद। तो इसका उद्घाटन कहाँ पर हुआ है, अगर स्टेट पूछेगा तो स्टेट है आपका गुजरात, और गुजरात में जगह कौन सी पड़ती है, आनंद, जहाँ पर हनी टेस्टिंग लैब का उद्घाटन किया गया है। और हनी टेस्टिंग लैब का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है ये भी याद रखिएगा, केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र श्री नरेंद्र तोमर के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। तो honey testing lab Gujarat Anand में उद्घाटन किसने किया, श्री नरेंद्र सिंह तोमर भाई साहब ने किया है। इतनी बात समझ में आ गई है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अब आज के प्रश्नों को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आज का है, ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी हो जाएगा आपका। दिया हुआ है, राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड किस राज्य में जैविक अपशिष्ट कन्वर्टर संयंत्र स्थापित करेगा? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, मध्य प्रदेश। अब मैं कुछ चीज़ें आपको बता देता हूं कि राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड क्या कर रहा है कि मध्य प्रदेश में एक जैविक अपशिष्ट कन्वर्टर स्थापित करेगा, कन्वर्टर संयंत्र स्थापित करेगा, और इसका उद्देश्य ये होगा कि ये प्रतिदिन क्या करेगा, 2000 किलोग्राम अपशिष्ट जो होगा, जो कचरा होगा, उसको क्या करेगा, कन्वर्ट करेगा और खाद के रूप में, या हम कहें कि इसका पुनर्चक्रण करके इसको खाद के रूप में क्या करेगा, डेवलप करेगा, दोबारा से विकसित कर देगा। इतनी बात आपको समझ में आई है। अब थोड़ी सी बात करते हैं किसके बारे में, राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड के बारे में। राष्ट्रीय उर्वरक लिमिटेड की बात करें तो ये एक मिनी रत्न कंपनी है, ये आपको याद रखना है, मिनी रत्न कंपनी है, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, नोएडा उत्तर प्रदेश में है। और 1 सितंबर उन्नीस सौ उन्यासी से उन्यासी में इसकी क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। उम्मीद कर रहा हूँ पहला प्रश्न आपको समझ में आया होगा। अब बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दिया हुआ है, हाल में ही किस राज्य में पहली बार ड्रैगन फ्लाई महोत्सव मनाया गया? ड्रैगन फ्लाई महोत्सव मनाया गया, पहली बार किस राज्य में मनाया गया है, तो केरला में। केरल में रिसेंटली जो है वो ड्रैगन फ्लाई महोत्सव मनाया गया। अब ड्रैगन फ्लाई महोत्सव की अगर बात करें तो कुछ पॉइंट आप समझिए। ड्रैगन फ्लाई महोत्सव को थुम्बी महोत्सव के नाम से भी जाना जाता है। थुम्बी महोत्सव या ड्रैगन फ्लाई महोत्सव बात एक ही है, ठीक है। इसका उद्देश्य ड्रैगन फ्लाइज और डैमसे फ्लाइज के महत्व और उनके संरक्षण की आवश्यकता के बारे में जागरूकता फैलाना है। ड्रैगन फ्लाइज जो हैं वो किसी क्षेत्र में पारिस्थितिकी स्वास्थ्य के महत्वपूर्ण जैव संकेतक के रूप में भी क्या करते हैं, कार्य करते हैं, राइट। चलिए उम्मीद कर रहा हूँ दूसरा प्रश्न भी आपको समझ में आया होगा। अब बात करते हैं तीसरे प्रश्न की। प्रश्न नंबर तीन दिया हुआ है, हाल में ही सोनम गयाथलान को प्रतिष्ठित शिक्षक पुरस्कार के लिए चुना गया है। वे किस क्षेत्र में शिक्षण कार्य करते हैं? इनकी लोकेशन पूछी गई है, इनका एरिया पूछा गया है जहाँ पर ये एज अ टीचर वर्क कर रहे हैं। तो क्या हो जाएगा? लद्दाख। ये इमेज आप देख रहे हैं, यही है सोनम गयाथलान, ठीक है। इन्हीं को इस बार का 2020 का राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार दिया जाएगा, याद रखिएगा इतना आप। अब आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर चार की ओर। प्रश्न नंबर चार दिया हुआ है, हाल में ही केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय सुरक्षा खाद्य अधिनियम 2013 के तहत किसे शामिल करने का निर्णय लिया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सभी पात्र विकलांगों को। अब सभी पात्र विकलांग इसमें क्या हो जाएंगे? ऐड हो जाएंगे, और इसके लिए केंद्र सरकार की तरफ से गाइडलाइन जारी कर दी गई है सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को, राइट। अच्छा, अब इसमें क्या होगा कि जितने भी आपके विकलांग होंगे उनको पर यूनिट पाँच किलो राशन मिलेगा, मुफ्त मिलेगा, या जो भी सरकार के द्वारा दो रुपये, तीन रुपये, पाँच रुपये रेट होता है पर केजी, उस हिसाब से उनको मिलने वाला है। अब अगर हम बात करें खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 की, तो खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 10 सितंबर 2013 को क्या किया गया था? संसद द्वारा पारित किया गया था। 10 सितंबर 2013 को संसद द्वारा पारित किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है? भारत के लोगों को भोजन और पोषण सुरक्षा प्रदान करना, राइट। चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न नंबर पाँच की ओर। प्रश्न नंबर पाँच दिया हुआ है, नवगठित राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी द्वारा आयोजित परीक्षा के आधार पर सरकारी नौकरी प्रदान करने वाला, प्रदान करने का निर्णय लेने वाला देश का पहला राज्य कौन हो गया है? जो राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी है इसके द्वारा जो भी गाइडलाइन जारी की गई है उनको मानने वाला पहला राज्य बन गया है आपका एमपी मध्य प्रदेश, यानी आपके मामा जी शिवराज सिंह चौहान वाला राज्य। उम्मीद कर रहा हूँ बस इतनी बात आपको इसमें समझनी है, बाकी चीज़ें आप पता है, अलग से भी आप पढ़ चुके हैं, मैं बता भी दूंगा आपको राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी क्या है, सीईटी क्या है, सब पर बात होगी आगे। चलिए अगले प्रश्न की ओर मूव कर जाते हैं। प्रश्न नंबर दिया हुआ है छः, हाल में ही केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी नितिन गडकरी ने राष्ट्रीय राजमार्गों पर वृक्षारोपण की निगरानी के लिए किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया, ये प्रश्न आपका पूछा गया है। तो ये है आपका हरित पथ ऐप। एक हरित पथ ऐप लॉन्च किया गया है। ये पूरी जानकारी रखेगा, निगरानी रखेगा कि कितने पेड़ पौधे लगाए गए, कितने उसमें से सूख गए हैं, कितने अभी चल रहे हैं, उनका खाद पानी कैसे किया जा रहा है, हर तरीके की जानकारी जो है इस ऐप पर रहेगी और सरकार इसके तहत इस पर निगरानी बनाए रखेगी। यहाँ पर इमेज देख रहे हैं नितिन गडकरी भाई साहब की, इनके द्वारा लॉन्च किया गया हरित पथ ऐप। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर सात की। प्रश्न नंबर सात दिया हुआ है, इंपॉर्टेंट प्रश्न ये हो जाएगा, हाल में ही जारी 2020 की Atal ranking of institutional on innovation achievement A R I I A में पहले स्थान पर कौन सा संस्थान रहा है? अब ये जो जितने भी संस्थान यहाँ पर हैं ये सरकार द्वारा पोषित हैं, मतलब सरकार इनकी इनका पैसा इसमें लगा हुआ है। अब इसमें पहला स्थान जो रहा है Atal ranking of institution on innovation achievement में, वो पहला स्थान किसका रहा है? आईआईटी मद्रास का। आईआईटी मद्रास पहले स्थान पर रही है, फिर आईआईटी मुंबई सेकंड स्थान पर रही है, फिर उसके बाद आईआईटी दिल्ली जो है वो आपकी थर्ड स्थान पर रही है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। तो फर्स्ट, थर्ड और सेकंड रैंक जो है मैंने आपको फर्स्ट, सेकंड, थर्ड रैंक आपको बता दी है। अब बात करते हैं Atal ranking of institutional on innovation achievement की। तो इसमें आपको क्या याद रखना है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा ये कदम उठाया गया था। ये यहाँ पर रैंकिंग भी मैंने लिख दी है, आईआईटी मद्रास, आईआईटी बॉम्बे और आईआईटी दिल्ली, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर आठ दिया हुआ है, वर्ष 2020 में अर्थ ओवरशूट डे कब मनाया गया? अर्थ ओवरशूट डे कब मनाया गया है? तो याद रखिएगा ये तारीख है आपकी 22 अगस्त। इमेज देख रहे हैं अर्थ ओवरशूट डे की 22 अगस्त। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं, कुछ चीज़ें आप समझ लीजिएगा अर्थ ओवरशूट डे क्या है। देखिए अर्थ ओवरशूट डे जिस दिन मनाया जाता है वो डेट ये इशारा करती है कि प्राकृतिक रूप से जितने संसाधन आपको प्रोवाइड करने चाहिए, प्र-, प्राक-, प्रकृति ने जितने भी संसाधन आपको दिए हैं एक साल के लिए यूज के लिए, इस डेट तक आपने वो 100% क्या कर लिए हैं, यूज कर लिए हैं। थोड़ा सा और समझते हैं इसको अच्छे से। जैसे डेट क्या है आपकी, 22 अगस्त को मनाया गया है, तो 22 अगस्त तक आपने क्या किया था, 2020 के जितने भी प्राकृतिक संसाधन थे जो आपको मिलने चाहिए थे वो आपने 100% क्या कर लिए हैं, यूज कर लिए हैं। 22 अगस्त के बाद जितने भी प्राकृतिक संसाधन आप यूज करेंगे वो आप पर एक प्रकार का क्या होगा, प्रकृति का ऋण होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि अब इस डेट के बाद से कम से कम प्राकृतिक संसाधनों को यूज करना है, उनको बचाना है, जिससे आप कम से कम ऋणी रहें किसके, प्रकृति के। क्लियर है इतनी बात? उम्मीद कर रहा हूँ मेरी बात आपको समझ में आई होगी। अब देखिए समझिए, अच्छा अब मैंने कहा कि आप प्रकृति के प्रति ऋणी हो जाते हैं अर्थ ओवरशूट डे के बाद अगर आप प्राकृतिक संसाधनों का यूज करते हैं, तो इसलिए इसको जो है वो पारिस्थितिकी ऋण दिवस भी कहा जाता है। इस दिवस का उद्देश्य पृथ्वी के सीमित संसाधनों के प्रति जागरूकता के लिए उसे संरक्षित करना, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ समझ में आपको आया होगा। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर नौ की। प्रश्न नंबर नौ दिया हुआ है, सीमा सड़क संगठन ने उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले के जौलजीबी सेक्टर में सेक्टर में बेली ब्रिज का निर्माण कार्य सफलतापूर्वक कर लिया है। यह पुल जौलजीबी को किस स्थान से जोड़ेगा? मैं कुछ चीज़ें आपको बता देता हूँ। कुछ दिन पहले जुलाई में भी 27 जुलाई को क्या हुआ था, इसी तारीख के आसपास जो है ये एक छोटा सा पुल था 50 मीटर का, जो जौलजीबी और मानसियारी को आपस में क्या कर रहा था, कनेक्ट कर रहा था, और ये आपका टूट गया था, बह गया था पूरी तरीके से। तो सीमा सड़क संगठन जो हमारा है, यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन बीआरओ, इसने क्या किया है, बहुत जल्दी ही वहाँ पर दूसरे पुल का निर्माण कर दिया है। तो किसको जोड़ेगा आपस में, ये किसको जोड़ेगा, ये जोड़ेगा आपका जौलजीबी और मानसुयारी को। यहाँ पर एक इमेज देख रहे हैं, यही पुल आपका बनाया गया किसके द्वारा, बीआर के द्वारा, बीआरओ। आपको क्वेश्चन में, आ, आ, कमेंट में बताना है कि बीआरओ क्या है पूरा, इसके बारे में जो भी जानकारी आपको मिलती है कमेंट्स जरूर कीजिएगा। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर, अच्छा ये बता ही दिया मैंने, प्रश्न नंबर 10 की। प्रश्न नंबर 10 दिया हुआ है, भारतीय स्टेट बैंक के नए प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उत्तर हो जाएगा अश्विनी भाटिया। इमेज आप देख रहे हैं, यही है अश्विनी भाटिया। अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। उससे पहले कुछ चीज़ें मैं आपको बता देता हूं कि अश्विनी भाटिया जो है वो किसका स्थान लेंगे, ये स्थान लेंगे पी के गुप्ता भाई साहब का। ठीक है, चलिए अब आगे बात करते हैं प्रश्न नंबर 11 की। प्रश्न नंबर 11 दिया हुआ है, किस देश के राष्ट्रपति ने कोरोना के इलाज के लिए प्लाज्मा थेरेपी को मंजूरी दे दी है? अभी रिसेंटली एक कंट्री है, उसके राष्ट्रपति ने कोरो-, कोरोना थेरेपी, अ, कोरोना के इलाज के लिए प्लाज्मा थेरेपी को मंजूरी दे दी है। प्लाज्मा थेरेपी आप जानते हैं कि जो हमारा ब्लड होता है, ठीक है, ये ब्लड है, थोड़ा सा इसको और अच्छे से समझते हैं, ध्यान दीजिएगा। ये क्या हो गया, ये हमारा ब्लड हो गया, ये ब्लड हो गया। और ये ब्लड जो है आप जानते हैं किससे मिलकर बना हुआ है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स और प्लाज्मा। तो ये प्लाज्मा जो है इसी का यूज किया जाएगा, प्लाज्मा का ही डोनेशन लिया जाएगा उन व्यक्तियों से जिनको कोरोना हुआ था और वो आपके ठीक हो गए, ठीक है, उनका प्लाज्मा लेकर दूसरे व्यक्तियों का उपचार किया जाएगा। इसकी मंजूरी दे दी है अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप भाई साहब ने, ठीक है, डोनाल्ड ट्रंप भाई साहब ने इसकी मंजूरी दे दी है, तो याद रखिएगा इतना। आगे बात करते हैं प्रश्न नंबर 12 की। दिया हुआ है, नुआखाई या नवाखाई एक कृषि त्यौहार है, या मुख्य रूप से भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो मैं आपको बता दूं ये उड़ीसा में मनाया जाता है और छत्तीसगढ़ में भी मनाया जाता है, याद रखिएगा, लेकिन मुख्य रूप से कहाँ पर, उड़ीसा में ही मनाया जाता है। नुआखाई या नवाखाई एक त्यौहार है, ठीक है। अब ये किस लिए मनाया जाता है, ये कुछ बातें मैं आपको बता देता हूँ।
कि नुआखाई मौसम में नए चावल का स्वागत करने के लिए मनाया जाता है। आप सबको पता है कि चावल यानी जो धान की फसल है वो इस समय एकदम लहरा रही है, अब वो अब पैदा होने वाला है, कुछ समय बाद वो उसकी कटाई वगैरह होगी, ठीक है। तो उसी के स्वागत के लिए इसको मनाया जाता है या भाद्रपद महीने के चंद्र पखवाड़े की पंचमी तिथि पर मनाया जाता है, जो गणेश चतुर्थी त्यौहार के एक दिन बाद पड़ती है। उम्मीद कर रहा हूँ ये भी आपको नुआखाई या नवाखाई वाला प्रश्न भी समझ में आया होगा। अब बात करते हैं आज की क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे दिया हुआ है कि हाल में ही सोफिया पोपोव ब्रिटिश महि-, महिला ब्रिटिश ओपन खिताब पर कब्जा करने वाली किस देश की पहल, पहली महिला गोल्फर बन गई। नाम है सोफिया, सोफिया पोपोव और इन्होंने ब्रिटिश ओपन खिताब जीत लिया है गोल्फ का। तो ये किस देश की हैं ये पूछा गया है, ये आप कमेंट में बताइएगा। चलिए आज के वीडियो को यहीं तक रखते हैं, अगले वीडियो में आपसे मिलते हैं। उससे पहले एक रिक्वेस्ट है छोटी सी, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना चैनल को बिल्कुल मत भूलिएगा। और साथ ही साथ अगर आप रेगुलर करंट अफेयर की वीडियो चाहते हैं तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां पर आपको छोटे-छोटे और बड़े-बड़े सभी प्रकार के करंट अफेयर के प्रश्नों को जो है डिटेल में बताया जाता है। Thank you, thank you very much.